नमस्कार, आईएसडी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ मिंटू झा। तो आज बात करेंगे कुछ प्रमुख खबरों को लेकर। सबसे पहली खबर बिहार से है। बिहार के सियासी गलियारों में हलचल मची हुई है। बिहार में 2022 में एक बार फिर से 2014 दोहराया जा रहा है। लालू यादव और नीतीश कुमार संघर्ष के दिनों के साथी रहे हैं। 12 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे की पटना की कुर्मी चेतना रैली के बाद दोनों की राहें जुदा हो गई। सियासत में मंजिल हासिल करने के लिए लालू यादव से अलग नीतीश कुमार अपने रास्ते निकल पड़े। 11 साल बाद 2005 में बिहार की सत्ता पर काबिज हुए, मगर दो दशक बाद 11 अगस्त 2014 को वो मौका भी आया जब दो खांटी दोस्त एक दूसरे को सार्वजनिक तौर पर गले लगाए। ऐसा लगा जैसे दो बिछड़े हुए दोस्तों का मिलन है। मौका था वैशाली जिले के हाजीपुर विधानसभा उपचुनाव का, जहां पर रैली का आयोजन किया गया था। इसके बाद नीतीश और लालू कई बार गले मिले। 2022 में एक बार फिर नीतीश कुमार आरजेडी के करीब हैं। इस बार गले लगाने के लिए उनके पास लालू यादव तो नहीं है, उनकी तबीयत ठीक नहीं है और वो दिल्ली में है, मगर उनके सियासी वारिस tejashwi yadav जरूर होंगे। व्यक्तिगत तौर पर नीतीश कुमार ने लालू यादव या उनके परिवार को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि उसका ख्याल ही रखा। तभी तो एक कॉल पर अपने लिए स्पेयर में रखे बंगले को तेज प्रताप यादव को सौंप दिया, वो भी पूरी तरह से रेनोवेशन कराने के बाद। उस वक्त तेज प्रताप पारिवारिक टेंशन से गुजर रहे थे। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि नीतीश के दिल में लालू यादव और उनके परिवार के लिए कितनी जगह है। लालू यादव ने भी उन्हें निराश नहीं किया। नीतीश कुमार ने जब चाहा अपने पुराने दोस्त लालू यादव को खुद के करीब पाया। उन्नीस सौ चौरानवे के बाद 2014 और अब 2022 इसकी गवाह बनने को तैयार है। उन्नीस सौ चौरानवे से पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में नीतीश और लालू एक साथ मंच पर दिखे थे। इसके बाद नीतीश और लालू में मनमुटाव बढ़ता चला गया। चार साल बाद नीतीश कुमार और लालू यादव की सियासी राहें अलग हो गई। 20 साल बाद एक बार फिर दोनों दोस्त गले मिले, मगर ये दोस्ती ज़्यादा दिनों तक चली नहीं। नीतीश फिर से bjp के पाले में चले गए। पाँच साल बाद एक बार फिर लालू परिवार के लिए नीतीश कुमार संजीवनी बनने को तैयार है। राबड़ी आवास में खुशी का माहौल है, इसकी गूंज दिल्ली तक जरूर पहुंचेगी। 12 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे के बाद 11 अगस्त 2014 एक ऐतिहासिक दिन था, जब दो दशक बाद दो दोस्त लालू और नीतीश एक दूसरे को गले लगा रहे थे। सामने मैदान में गवाही बनी जनता नारेबाजी कर रही थी, दोस्ती की मिसाल दे रही थी। वैशाली जिले के हाजीपुर विधानसभा उपचुनाव में लालू नीतीश प्रचार करने पहुंचे थे। भीड़ काफी उत्साहित थी। bjp को पटकनी देने वाले जोशीले भाषण दिए जा रहे थे। राज्य के दो बड़े सियासी सूरमा को एक मंच पर देखने के लिए काफी संख्या में लोग जुटे थे। तब बिहार में 10 सीटों पर उपचुनाव का मौका था, उसी में से एक हाजीपुर विधानसभा सीट भी थी। उन्नीस सौ में दोनों नेताओं के रास्ते अलग हो गए, लेकिन बिहार में लोकसभा चुनाव में भाजपा की जीत के बाद साथ हो गए। लालू प्रसाद ने समाजवादी पार्टी के प्रमुख मुलायम सिंह यादव और बहुजन समाजवादी पार्टी सुप्रीमो मायावती से उत्तर प्रदेश में भाजपा को हराने के लिए एकजुट होने की अपील की। तब यूपी में bjp ने 80 लोकसभा सीटों में से इकहत्तर पर जीत दर्ज की थी। तब Lalu Yadav fit and fine थे, एक्टिव पॉलिटिक्स में रेगुलर पार्टिसिपेट करते थे, मगर आठ साल बाद आरजेडी सुप्रीमो की तबीयत ठीक नहीं है। पटना से दूर वो दिल्ली में डेरा जमाए हुए हैं। पहले वाली बात अब नहीं रही। लालू यादव की तबीयत खराब हुई तो नीतीश कुमार बिना देर किए अस्पताल पहुंच गए। तमाम तरह के इंतजाम कर अपने दोस्त को बेहतर इलाज करने के लिए दिल्ली भिजवाया। फिलहाल लालू यादव पहले से काफी बेहतर हैं। नीतीश कुमार और अच्छा महसूस करने के लिए पटना में तमाम उपाय कर चुके हैं। हाजीपुर के मंच से लालू यादव ने कहा था, भाजपा के खिलाफ समान विचारधारा वाले लोगों का मजबूत गठबंधन सुनिश्चित करने के लिए यह एक नई शुरुआत है। नरेंद्र मोदी से देश को बचाने की दुहाई दी गई। सत्रह साल के गठबंधन को समाप्त नीतीश कुमार लालू यादव के साथ थे, मगर ये ज्यादा दिनों तक नहीं चला। 2017 में नीतीश और लालू की राहें अलग हो गई। पाँच साल बाद अब एक बार फिर से नीतीश और लालू यादव एक हो रहे हैं। बिहार में जारी सियासी उठापटक के बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है। खबर है कि लालू यादव के छोटे लाल tejashwi yadav मुख्यमंत्री बनेंगे। इस बात का संकेत लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने दिया है। दरअसल लालू की बेटी रोहिणी आचार्य ने ट्वीट कर कहा कि राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं लालटेनधारी। रोहिणी आचार्य का ये ट्वीट ऐसे वक्त पर आया जब राज्य में बड़ा उलटफेर हुआ है। दरअसल बिहार में एक बार फिर bjp और जेडीयू का गठबंधन टूट गया है। नीतीश कुमार ने इस्तीफा भी दे दिया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्यपाल फागू चौहान से मिलकर इस्तीफा दिया। इससे पहले मुख्यमंत्री आवास पर जेडीयू विधायकों, सांसदों की हुई बैठक में भाजपा के साथ गठबंधन टूटने की बात कही गई थी। बैठक में इस बात पर मुहर लगी थी कि अब जेडीयू bjp के साथ नहीं रहेगी। इधर विपक्षी दलों के महागठबंधन के विधायकों की भी बैठक हुई, जिसमें सभी विधायकों ने राजद नेता tejashwi yadav का समर्थन किया है। ऐसे में रोहिणी आचार्य का ट्वीट राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं लालटेनधारी का मतलब क्या निकाला जाए? क्या तेजस्वी सीएम बन रहे हैं? इस बात का बल तब मिला जब नीतीश कुमार राज्यपाल को इस्तीफा सौंपने के बाद सीधे tejashwi yadav से मिलने राबड़ी आवास पहुंचे, जबकि ऐसे मौके पर तेजस्वी को नीतीश से मिलने जाना चाहिए था, लेकिन वे नहीं गए। इससे पहले सियासी गहमा-गहमी के बीच राबड़ी आवास की सुरक्षा बढ़ा दी गई। भारी संख्या में सुरक्षा बलों की तैनाती की गई। नीतीश कुमार का तेजस्वी से मिलने जाना कई संकेत दे रहा है। अगली खबर पश्चिम बंगाल से है। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी और पूर्व राज्यपाल जगदीप धनखड़ के बीच मतभेद किसी से छिपे नहीं है। कई मोर्चों पर दोनों खुलकर आमने सामने आ चुके हैं। यहां तक कि विश्वविद्यालयों के चांसलर पद को लेकर दोनों में विवाद इतना बढ़ा कि ममता सरकार की ओर से राज्यपाल के खिलाफ विधानसभा में प्रस्ताव तक लाया गया। अब जब जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति निर्वाचित हो चुके हैं और मणिपुर के राज्यपाल एल गणेशन को पश्चिम बंगाल का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है, इस बीच ममता सरकार के मंत्री शोभन देव चटर्जी का एक बयान सामने आया है, जिसमें वह इस पद को ही खत्म करना चाहते हैं। शोभन देव चटर्जी ने कहा, मुझे लगता है कि राज्य के मुख्य न्यायाधीश को राज्यपाल की जिम्मेदारियों को संभालना चाहिए। चीफ जस्टिस कानून के उन पहलुओं को देख सकते हैं जिनका राज्यपाल ध्यान रखते हैं। उन्होंने आगे कहा, मैं इस तरह का सुझाव पहले भी दे चुका हूं। कई सरकारी आयोगों में इस सुझाव को शामिल भी किया गया है। उन्होंने कहा कि यह प्रस्ताव सिर्फ पश्चिम बंगाल तक ही सीमित नहीं है। देश में बहुदलीय प्रणाली है। कई बार एक खास पार्टी केंद्र में होती है और अन्य दल राज्य की सत्ता संभालते हैं। दोनों के बीच मतभेद विकास कार्य को प्रभावित करते हैं। उन्होंने कहा, न्यायाधीश गैर राजनीतिक व्यक्ति होता है और वह कानून को बेहतर जानता है। ऐसे में उन्हें राज्यपाल की जिम्मेदारियां संभालनी चाहिए। अगली खबर महाराष्ट्र से है। महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के पहले कैबिनेट विस्तार में शिवसेना और भाजपा नेताओं का एक संतुलन दिखा। तो आइए जानते हैं नए मंत्रिमंडल में इस बार क्या खूबियां हैं, इसके अलावा कौन से नेताओं को कौन से विभाग की जिम्मेदारी मिली है। 40 दिन के इंतजार के बाद आखिरकार महाराष्ट्र में शिंदे सरकार के कैबिनेट मंत्रियों ने मंगलवार को शपथ ले ली है। नए कैबिनेट में 9 मंत्री शिवसेना तो 9 भाजपा के कोटे से बनाए गए हैं। इस तरह शिंदे कैबिनेट में मुख्यमंत्री समेत कुल मंत्रियों की संख्या 20 हो गई है। शिंदे अपनी कैबिनेट के सबसे कम पढ़े लिखे मंत्री है। वहीं उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस कैबिनेट के सबसे कम उम्र वाले मंत्रियों में शामिल है। नए कैबिनेट की औसत उम्र उनसठ पॉइंट पाँच साल है। रत्नागिरी विधानसभा सीट से जीते शिवसेना विधायक उदय सामंत कैबिनेट के सबसे कम उम्र के मंत्री हैं। छियालीस साल के सामंत ने खुद को चुनावी हलफनामे में किसान और समाज सेवी बताया है। सामंत के अलावा कोई भी मंत्री 50 साल से कम उम्र का नहीं है। सामंत के बाद युवा मंत्रियों में बावन साल देवेंद्र फडणवीस और रविंद्र चौहान का नाम आता है। वहीं शिवसेना के ही टिकट पर जीते दीपक केसरकर कैबिनेट में सबसे उम्रदराज मंत्री बने हैं। 2019 के विधानसभा चुनाव में सड़सठ साल के केसरकर सावंतवाड़ी विधानसभा सीट से जीते थे। कैबिनेट में शामिल 11 मंत्रियों की उम्र 60 साल से अधिक है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे अंठावन साल के हैं। एकनाथ शिंदे अपनी कैबिनेट के सबसे कम पढ़े लिखे मंत्रियों में शामिल है। कैबिनेट में दो मंत्री दसवीं पास है। इनमें एकनाथ शिंदे और संदीप राव भूमरे शामिल है। भूमरे 2019 विधानसभा चुनाव में पैठन विधानसभा सीट से शिवसेना के टिकट पर जीते थे। शिंदे कैबिनेट में शामिल मुख्यमंत्री समेत सभी 20 मंत्री करोड़पति है। शिवसेना के संदीपन राव कैबिनेट के सबसे गरीब मंत्री हैं। संदीपन ने 2019 के विधानसभा चुनाव में अपनी कुल संपत्ति 2.92 करोड़ रुपए बताई थी। वहीं मंगल प्रभात लोढ़ा कैबिनेट के सबसे अमीर मंत्री हैं। लोढ़ा ने 2019 के विधानसभा चुनाव में चार सौ इकतालीस पॉइंट छह पाँच करोड़ रुपए की कुल संपत्ति बताई थी। अगली खबर चीन और ताइवान से है। अमेरिकी सांसद की स्पीकर नैन्सी पेलोसी की ताइवान यात्रा से आग बबूला हुआ चीन लगातार ताइवान के बॉर्डर के पास सैन्य अभ्यास को अंजाम दे रहा है। पेलोसी की यात्रा के बाद चीन और अमेरिका के मध्य रिश्तों में और ज़्यादा खटास पैदा हो गई है। चीन ताइवान को अपना हिस्सा मानता है, इसलिए अमेरिकी दखलंदाजी।
से ड्रैगन खफा हो गया है और द्वीप के आसपास मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहा है। चीन की इस मिलिट्री ड्रिल पर अब ताइवान ने जोरदार हमला बोला है। ताइवान ने कहा है कि अपने सैन्य अभ्यास को अंजाम देने के लिए चीन ने नैन्सी पेलोसी की ताइवान यात्रा का मुद्दा सिर पर उठाया है। ताइवान के विदेश मंत्री ने कहा कि चीन ने अमेरिकी सांसद की स्पीकर नैन्सी पेलोसी की ताइवान यात्रा की आड़ में वॉर गेम खेलने की कोशिश की है। चीन ने जानबूझकर पेलोसी के दौरे को मुद्दा बनाया ताकि वो ताइपे के आसपास अपनी मिलिट्री एक्सरसाइज को अंजाम दे सके और ताइवान पर आधिपत्य स्थापित करने के लिए खुद को तैयार कर सके। चीन काफी समय से इस सैन्य अभ्यास की योजना बना रहा था। हालांकि अपने अभ्यास को पटल पर रखने का बल उसे नैन्सी पेलोसी की ताइवान यात्रा से मिला। ताइवान के विदेश मंत्री ने कहा कि ताइवान के आसपास के क्षेत्रों में सैन्य अभ्यास करने का चीन का निर्णय अंतर्राष्ट्रीय कानून के तहत ताइवान के अधिकारों का घोर उल्लंघन है। विशेष रूप से जिस तरह से उसने अपने अभ्यास के लिए क्षेत्रों को नामित किया है। उन्होंने कहा कि चीन का सैन्य अभ्यास गंभीर किस्म का अपराध है क्योंकि यह जानबूझकर किया जा रहा है। चीन ताइवान पर आक्रमण करने के प्रयास में हस्तक्षेप करने से अन्य देशों को रोकने की कोशिश कर रहा है। ताइवान के विदेश मंत्री जोसेफ वू ने मंगलवार को ताइपे में एक प्रेस ब्रीफिंग में कहा, चीन ताइवान के आसपास यथास्थिति को बदलने का प्रयास कर रहा है। चीन की मिलिट्री ड्रिल ने चिंता में खासा इजाफा किया है। बीजिंग असल में युद्ध के लिए हालात तैयार कर रहा है। वू ने कहा, ताइवान जलडमरूमध्य की मध्य रेखा ने दशकों से यथास्थिति को बहाल रखा है। यह जलडमरूमध्य में यथास्थिति का प्रतीक है। हालांकि पिछले कुछ समय से चीन के सैन्य अभ्यास ने यथास्थिति को नुकसान पहुंचाने का प्रयास किया है। मिलिट्री एक्सरसाइज की वजह से यहां क्षेत्रीय शांति, स्थिरता और खासतौर से ताइवान की सुरक्षा प्रभावित हुई है। बता दें कि चीन ने बुधवार से रविवार के बीच 120 से ज़्यादा एयरक्राफ्ट मध्य रेखा के पार भेजे, जिसके बाद जवाब में ताइवान ने भी अपने विमानों और जहाज़ों को तैनात किया, रेडियो चेतावनी जारी की तथा चीन की हर एक्टिविटी पर नजर रखने के लिए भूमि आधारित मिसाइल सिस्टम भी तैनात किया। वू ने कहा, हम दुनिया भर के देशों से ज़्यादा से ज़्यादा समर्थन की अपील करते हैं ताकि जलडमरूमध्य में यथास्थिति की रक्षा की जा सके। अगली खबर दिल्ली से है। दिल्ली आबकारी नीति विवाद के बीच पूर्व उपराज्यपाल अनिल बैजल ने उन पर लगे आरोपों पर आज चुप्पी तोड़ी है। बैजल ने कहा है कि उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया द्वारा उनके खिलाफ लगाए गए आरोप बेबुनियाद है। सिसोदिया द्वारा निजी कंपनियों का पक्ष लेने के आरोपों पर पूर्व उपराज्यपाल अनिल बैजल ने कहा है कि उन्होंने आम आदमी पार्टी सरकार के सभी गैरकानूनी फैसलों पर सवाल उठाए थे। बैजल ने आप सरकार के दावों को खारिज करते हुए कहा कि समय और जांच से जारी सच्चाई सामने आ जाएगी। सिसोदिया की ओर से प्राइवेट प्लेयर्स का पक्ष लेने के आरोपों पर पूर्व एलजी ने कहा कि आप सरकार ने गैरकानूनी फैसलों को हरी झंडी दिखाई थी। बैजल ने कहा कि डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया अपने अपने साथियों की चूक और कमीशन के कृत्यों के लिए बहाना खोजने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया द्वारा उनके खिलाफ लगाए गए आरोप निराधार है, राजनीति से प्रेरित है। बता दें कि उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने हाल ही में आबकारी नीति 2021 और 22 के तहत शहर के गैर अनुरूप क्षेत्रों में शराब की दुकानें खोलने पर अपना रुख बदलने के लिए पूर्व एलजी अनिल बैजल को दोषी ठहराया था, जिसमें दावा किया गया था कि इससे कुछ लाइसेंसधारियों को लाभ हुआ है, जबकि सरकार को राजस्व का भारी नुकसान हुआ। सिसोदिया ने बिना किसी का नाम लिए कहा था कि आबकारी नीति के लागू होने से दो दिन पहले 15 नवंबर 2021 को एलजी ने अपना रुख बदल दिया था। हालांकि उन्होंने पहले गैर अनुरूप क्षेत्रों में शराब की दुकानें खोलने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी थी। उन्होंने दावा किया कि उपराज्यपाल अनिल बैजल ने दिल्ली नगर निगम और दिल्ली विकास प्राधिकरण की अनुमति की शर्त रखी थी, जिसके कारण गैर अनुरूप क्षेत्रों में शराब की दुकानें नहीं खुल सकी, जिससे हजारों करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। सिसोदिया के इस आरोप के बाद आपने रविवार को अपने आधिकारिक हैंडल के एक पोस्टर ट्वीट किया, जिसमें कहा गया कि दिल्ली आबकारी नीति में एलजी का भ्रष्टाचार, मनीष सिसोदिया ने वर्तमान एलजी की तस्वीर के साथ सीबीआई जांच की मांग की। वर्तमान एलजी ने पहले ही आबकारी नीति 2021 और 22 के कार्यान्वयन में नियमों के कथित उल्लंघन और प्रक्रियात्मक खामियों की सीबीआई जांच की सिफारिश की है। उन्होंने अनियमितताओं में कथित संलिप्तता के लिए दिल्ली सरकार के तत्कालीन आबकारी आयुक्त सहित 11 अधिकारियों के खिलाफ निलंबन और बड़ी अनुशासनात्मक कार्रवाई को भी मंजूरी दी है। आज के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। मिलते हैं कल नए बुलेटिन के साथ, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। धन्यवाद।